इस वीडियो में डिस्कशन करेंगे हिमाचल प्रदेश एक समग्र अध्ययन किताब के बारे में। यह किताब विभिन्न तरह के प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए कितनी उपयोगी है, इस किताब में किस तरह की अध्ययन सामग्री संग्रहित की गई है, ये संपूर्ण जानकारी आपको उपलब्ध करवाई जाएगी। आपको एक बात मैं बता दूं, काफ़ी लंबे समय से हिमाचल प्रदेश में एक ऐसी किताब की जरूरत थी जो कि विशेष तौर से विभिन्न तरह के कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए लिखी गई हो और इस किताब को लिखने के पीछे एक विजन हो और एक सोच हो। उसी सोच को चरितार्थ करने के लिए आपके समक्ष एक किताब लाए हैं। इस किताब की सबसे बड़ी विशेषता, इस किताब को 24 अध्यायों में विभाजित किया गया है। हर चैप्टर को कहाँ पे डालना था, क्या उसका स्ट्रक्चर होना चाहिए, किस तरह की वहाँ पे अध्ययन सामग्री होनी चाहिए, संपूर्ण चीज़ों का ध्यान बहुत ही अच्छे से रखा गया है। किताब के प्रथम पन्ने में आपको मिलेगा हिमाचल प्रदेश विशेष, यानी इस प्रदेश में विशेष क्या है, क्योंकि आपको ज्ञात होगा विशेष से ही बहुत से प्रश्न विभिन्न तरह के कॉम्पिटिटिव एग्जाम में पूछे जाते हैं और इंटरव्यू में भी विशेष तौर पे जो हिमाचल में स्पेशल चीज़ें रहती है उनके ऊपर ज़्यादा फोकस किया जाता है। उसके बाद हमारे दिमाग में एक प्रश्न आता है कि हिमाचल प्रदेश कितना है, कितने जिलों में विभाजित है, उसकी हिस्टोरिकल बैकग्राउंड, जियोग्राफिकली जितने भी उसमें और भी सारी चीज़ें रहती है, सारी की सारी सम्मिलित कर दी गई है जिला बार अध्ययन में। उसके बाद हमारे दिमाग में एक स्ट्रक्चर्स आना चाहिए कि हिमाचल प्रदेश का economic, geographic, historical, political, cultural and other activities में क्या स्ट्रक्चर है इस प्रदेश का, कहाँ से इसकी इकोनॉमिक व्यवस्था शुरू हुई थी, आज हम कहाँ पे पहुँच गए हैं। पूरे भारत में यदि बात करें तो हिमाचल प्रदेश की भौगोलिक परिस्थितियाँ कैसी है, हमारे इस प्रदेश का इतिहास किस तरह का रहा है, हमारे इस प्रदेश का पॉलिटिकल स्ट्रक्चर क्या था, किस तरह से पूर्ण राज्य की इससे प्राप्ति हुई और आज 72 इयर्स की जर्नी में किस तरह से हमारा हिमाचल प्रदेश बन पाया है, हमारी जो काफ़ी रिच कल्चरल एक्टिविटीज़ है वो किस तरह से समृद्ध है, कब से उनकी शुरुआत हुई है और जो छूट जाता है उसे विविध जानकारियों में सम्मिलित करने का प्रयास किया गया है। देखिए, जब इन सारी चीज़ों को हम पढ़ लेते हैं तो हमारे दिमाग में एक विजन बन जाता है कि हमारा ये हिमाचल प्रदेश इस तरह का है। देखिए, उसके बाद हमें क्या करना चाहिए, हिमाचल प्रदेश एक दृष्टि, यानी हिमाचल प्रदेश का प्रथम कौन था, हिमाचल प्रदेश का प्रशासनिक मंडल किस तरह से ये आगे बढ़ा, हमारे पर्वत, चोटियाँ, जोत, दर्रे, गर्म पानी के चश्मे, झीलें, उसके बाद ग्लेशियर, लैंड स्ट्रक्चर किस तरह से है, ट्रांसपोर्टेशन का सिस्टम क्या है, आ, कितने इंपॉर्टेंट हमारे यहाँ पे फेस्टिवल सेलिब्रेट किए जाते हैं, एटसेट्रा। बहुत ही महत्वपूर्ण, यानी जो पूरा का पूरा एक दृष्टि की जो हमें ज़रूरत चाहिए होती है वो आपको इस चैप्टर में मिल जाएगी। उसके बाद देखिए, एक और चीज़ हमारे दिमाग में आती है चैप्टर नंबर 9 में कि आखिर व्यक्ति विशेष <coughs> डॉक्टर यशवंत सिंह परमार से शुरुआत करेंगे, उनके सजग प्रयासों से हिमाचल प्रदेश का निर्माण होता है और आज ये हमारा हिमाचल प्रदेश कहाँ पे पहुँच गया है, किन किन व्यक्तियों का विशेष योगदान रहा।
आ, ये जानकारी आपको इसमें मिलेगी। उसके बाद देखिए, किसी भी अभी तक जितनी भी किताबें हिमाचल प्रदेश में होगी उसमें I think इस तरह का <coughs> हिमाचल प्रदेश के सरकारी विभागों के बारे में शायद बहुत ही कम जानकारी उपलब्ध करवाई गई है। हमारी टीम ने लेटेस्ट आंकड़ों के साथ विभिन्न तरह के विभागों का स्ट्रक्चर तैयार किया है, उसकी जानकारी उपलब्ध करवाई है। ये इसलिए यहाँ पे डाली गई है क्योंकि यदि आपने गवर्नमेंट जॉब लेना है तो उस गवर्नमेंट जॉब में आपको सरकारी विभाग में ही जाना है, तो आप यहाँ से अच्छी से भली भांति इसको समझ सकते हैं। जब इतना आपका यहाँ तक स्ट्रक्चर पूरा तैयार हो जाता है आपके दिमाग में, उसके बाद हमारे पास एक प्रश्न हमारे ब्रेन में आना चाहिए कि आखिर जो हमने ये पढ़ा इसके लिए हमें कोई सिंपल सी, साधारण सी सिंगल लाइनर क्विक फैक्ट पर आधारित प्रश्नोत्तरी मिल जाए तो सोने पे सुहागा हो जाएगा। तो हमारी टीम ने यहाँ पे बहुत ही रिसर्च करके बहुत ही महत्वपूर्ण, आप देखिएगा एक सौ इकतालीस से लेकर दो सौ पंद्रह तक बहुत ज़्यादा प्रश्न <coughs> इसमें सम्मिलित किए गए हैं, जिसमें हिमाचल प्रदेश के आपको सिंगल लाइनर प्रश्न मिलेंगे। देखिए, उसके बाद थोड़ा सा यदि आगे बढ़ेंगे तो हिमाचल प्रदेश सरकार का बजट आता है, इकोनॉमिक सर्वे आता है। पिछले दो साल का एडवाइस किया जाता है कि आपको अच्छे से पढ़ना है, तो बहुत बड़ी बड़ी इसके पन्ने होते हैं। तो हमने क्या किया, उसे नोट्स की फॉर्म में जो काम की चीज़ें हैं वो यहाँ पे उपलब्ध करवा दी। देखिए, उसके बाद आपको क्या चाहिए फिर आगे, इतना आपने पढ़ लिया तो उसके बाद आपके दिमाग में एक प्रश्न और आना चाहिए कि जो करंट में क्या क्या एक्टिविटीज़ हो रही है। तो पिछले करीब कुछ स्टैटिक करंट अफेयर बन जाती है, पिछले एक दो वर्षों के करंट अफेयर्स की हम बात करें, अभी रिसेंटली छः महीने के करंट अफेयर्स तो हमें किसी परीक्षा के लिए पढ़ने ही होते हैं। तो एक चैप्टर हम आप लोगों के लिए लेकर आए हैं कि समसामयिक घटनाओं का सारांश, मतलब जितनी भी घटनाएं थी वो भी आपको यहाँ पे मिल जाएगी, जो आपने पहले पढ़ा होगा उस डाटा को भी आप यहाँ पे अपडेट कर पाएंगे। देखिए, किताब का पहला जो स्ट्रक्चर है, पहला जो भाग है, यहाँ पे ख़त्म हो जाता है। उसके बाद आपके दिमाग में क्या प्रश्न आना चाहिए कि जो हमने ये पढ़ा है, हम यहाँ पे आपको प्रैक्टिस के लिए खुद सेल्फ मेड प्रश्न भी डाल सकते थे, हमने नहीं डाले। क्यों नहीं डाले? कि हम चाहते थे कि यहाँ पे आपको लाइव जो एग्जामिनेशन में प्रश्न पूछे जाते हैं उसको एमसी के तौर पे लाया जाए और उनको आप पढ़ें, ताकि आपको उन प्रश्नों को पढ़ने के बाद ये पता चल सके कि इस किताब का महत्व कितना है, इस किताब में किस तरह की अध्ययन सामग्री डाली गई है। तो जब आप ये चैप्टर नंबर पंद्रह से लेकर तेईस तक पढ़ते हैं तो जो आपने ऊपर इस किताब में पढ़ा होता है उसकी वैल्यू आपको स्वतः ही समझ आनी शुरू हो जाती है। पूरी के पूरी किताब आपकी यहाँ पे आ गई। यदि आप एच एस परीक्षा की जी एस वन टू थ्री और एस ए के ओल्ड क्वेश्चन पेपर चाहिए होते हैं तो भी आपको यहाँ पे मिल जाते हैं। और विशेष तौर से मैं बात करूँ, जो हमारा चैप्टर नंबर सात है हिमाचल प्रदेश सांस्कृतिक परिप्रेक्ष्य, इस चैप्टर के अंत में जो विविध जानकारियाँ डाली गई है उसमें मुख्य परीक्षा से संबंधित विशेष तौर पर हिमाचल प्रदेश से संबंधित बहुत से प्रश्न यहाँ पर भी कवर किए गए हैं। यदि आपने इस किताब का अच्छे से पार्ट वन और पार्ट टू पढ़ लिया तो आपके दिमाग में एक विजन बन जाता है कि किस तरह के प्रश्न विभिन्न तरह के कॉम्पिटिटिव एग्जाम में पूछे जाते हैं और आपको किस तरह की तैयारी करनी है। इसीलिए जो इस किताब का नाम है, इसका नामकरण किया गया है हिमाचल प्रदेश एक समग्र अध्ययन। यदि आपको एक कंप्लीट स्टडी हिमाचल प्रदेश की इस किताब में उपलब्ध करवाने का हमारी टीम के द्वारा प्रयास किया गया है।
आगे आपको इसके चैप्टर नंबर वन से मैं बता दूं किताब का स्ट्रक्चर क्या रहेगा। बहुत बड़ी बड़ी किताबें आपने अपने जीवन में पढ़ी होगी। इस किताब में अप्रोक्सीमेटली चार सौ इकसठ के आसपास पेज है, ठीक है। सारे के सारे नोट्स और संक्षिप्त <coughs> अध्ययन सामग्री है। देखिए संक्षिप्त और क्यों डाली गई है, सबसे पहले तो हमारी ही डिमांड होती है कि हमारे पास जो अध्ययन सामग्री किस तरह की हो। क्या लंबी लंबी अध्ययन सामग्री आई थिंक कम्पिटिटिव प्रीलिमिनरी परीक्षा की बात करें ज़्यादा सहायक सिद्ध नहीं होती है। सबसे पहला प्रश्न हमारे दिमाग में यही आता है कि हमारी किताब क्या हो, कंसाइज और कंप्लीट हो। ऐसा नहीं कि कंसाइज उसको कर लिया पर आपकी किताब कंप्लीट नहीं हो पाई, दोनों चीज़ों का ध्यान रखा गया है। अगला संक्षिप्त नोट्स, संक्षिप्त और सारगर्भित नोट्स यहाँ पे क्यों डाले गए हैं, क्योंकि आपको पता है प्रीलिमिनरी में आप प्रीलिमिनरी परीक्षा में या किसी भी छोटे टेस्ट में आपको क्या करना है, आपको फैक्ट ही रिमेंबर रखने हैं। प्रारंभिक परीक्षा फैक्ट पर आधारित ही होती है। उसके बाद एक सिस्टमेटिकल स्टडी का बहुत महत्व है। पूरे सिस्टमेटिकल तरीके से आपने देखा होगा चैप्टर को किस तरह से मैनेज किया गया है। डिस्ट्रिक्ट का स्ट्रक्चर था, economic, geography, history, political, cultural and other activities किताब में डाल दी गई है। व्यक्ति विशेष मैंने आपको सारा समझा दिया। यहाँ पे आप देख पाएंगे, मैं आपको स्क्रॉल करके इस किताब के पूरे के पूरे चैप्टर यहाँ पे बताऊंगा। इन चैप्टरों को आपने देख लेना। हिमाचल प्रदेश एक विशेष, इस तरह से आपको इसके चैप्टर मिलेंगे। सबसे बड़ी बात, ये किताब आपको हमारी वेबसाइट Elite Study co dot in पर ही मिलेगी। यहाँ से आप इसे परचेज कर सकते हैं। काफ़ी बेहतरीन तरीके से इसकी बाइंडिंग, डिजाइनिंग, पूरा का पूरा काम इस किताब का जालंधर एक प्रोफेशनल प्रिंटिंग प्रेस में हुआ है। बहुत ही बेहतरीन तरीके से अपडेटेड अपडेटेड इन्फॉर्मेशन के साथ में किताब आपको मिलेगी और आपको कहीं भी जाने की जरूरत नहीं है। तीन से पाँच दिनों में, हो सकता है थोड़ा अर्ली भी हो जाए, जैसे कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक खत्म हो जाता है तो ये किताब आपको आपके घर मिलेगी, रजिस्टर्ड पोस्ट से मिलेगी, इंडियन पोस्टल सर्विसेज के माध्यम से। आपका पोस्ट ऑफिस कहीं भी है, पोस्टमैन आपको डिलीवरी घर तक करेगा, क्योंकि आजकल इनकी सर्विस भी ऑनलाइन हो चुकी है। जब आपको किताब मिलेगी <coughs> तभी इनके ऐप पे उसकी अटेंडेंस लगेगी, आपके डिजिटल सिग्नेचर होंगे, किताब आपको हैंड ओवर की जाएगी। चैप्टर नंबर सेकंड देख लीजिए, हिमाचल प्रदेश के जिलों का अध्ययन आपको इस तरह से नोट्स मिलेंगे। आगे आपको मैप मिलेगा, उसके नीचे देखिए आपको पहले थ्योरी मिलेगी कि हिमाचल प्रदेश की भौगोलिक अवस्थिति क्या है। उसके बाद आपको इसके सारे के सारे इंस्टीट्यूशन एटसेट्रा, जो भी विशेष तरह से हम यहाँ पे बात कर रहे हैं मंडी जिले की, तो मंडी के बारे में पूरी जानकारी मिलेगी। लास्ट में आपको प्रश्नोत्तरी मिलेगी। चैप्टर नंबर तीन की बात करें, हिमाचल प्रदेश आर्थिक परिप्रेक्ष्य। हिमाचल प्रदेश का जो इकोनॉमिक स्ट्रक्चर है, जब से हिमाचल प्रदेश बना है, पूरा का पूरा आपको मिलेगा। लेटेस्ट आंकड़ों के साथ में इसे अपडेट कर दिया गया है। भौगोलिक में भी सेम जो हमारा जियोग्राफिकल लोकेशंस है, कहाँ पे हम भारत के मैप पे है, कितनी समुद्र तल से ऊंचाई है, कितनी हमारे पहाड़ियाँ हैं, संपूर्ण जानकारी उपलब्ध करवाई गई है। हिस्टोरिकल फैक्ट्स क्या है, बहुत ही बेहतरीन तिथि बारे के इसमें टेबल आता है इस किताब में, बहुत ही बेहतरीन टेबल <laughs> है। आप सिस्टमेटिकली <laughs> चलेंगे, ऐतिहासिक काफ़ी लंबे इतिहास से लेकर अंत तक पूरी जानकारी आपको उपलब्ध करवाई जाएगी।
पॉलिटिकल स्ट्रक्चर्स भी इसमें कवरअप किया गया है बहुत ही अच्छे तरीके से। हिमाचल प्रदेश का सांस्कृतिक परिप्रेक्ष्य आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे। हिमाचल प्रदेश की विविध जानकारियों में मुख्य परीक्षा के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण नोट्स यहाँ पे संग्रहित किए गए हैं। हिमाचल प्रदेश एक दृष्टि काफ़ी बेहतरीन तरीके से डिजाइन किया गया है। <coughs> यहाँ पे देखिए पूरे के पूरे आंकड़े, अपडेटेड आंकड़े यहाँ पे आपको मिलेंगे। हिमाचल प्रदेश व्यक्ति विशेष, इस तरह से व्यक्तियों के बारे में जो महत्वपूर्ण जानकारियाँ हैं वो आपको पहले व्यक्ति के बारे में मिलेगा, कहाँ पे वो बॉर्न हुआ है, कब हुआ है, क्या इन्फॉर्मेशन है, जीवन की उपलब्धियाँ क्या थी, ठीक है। उसके बाद प्रश्नोत्तरी मिलेगी। आगे बात करें हिमाचल प्रदेश के विभिन्न सरकारी विभाग, देखिएगा इस तरह से सारी के सारी जानकारी आपको उपलब्ध करवाई गई है। आगे देखिए सिंगल लाइनर, जो मैंने आपको कहा काफ़ी लंबा सिंगल लाइनर यहाँ पे क्रिएट किया गया है, क्वेश्चन बैंक आप इसे कह सकते हैं। इस तरह से आपको बजट मिलेगा <coughs> और इकोनॉमिक सर्वे मिलेगा, पिछले दो वर्षों का डाला गया है, ठीक है, ताकि आप अपनी पूरी तैयारी अच्छे से कर सकें। आर्थिक सर्वेक्षण और इकोनॉमिक सर्वे भी देखिए आप, इस तरह से आपको पूरी बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी इस किताब में, काफ़ी कड़ी मेहनत करने के बाद ये किताब लॉन्च की गई है। हिमाचल प्रदेश समसामयिक घटनाओं का सारांश इस तरह से आपको उपलब्ध करवाया गया है। आगे बात करेंगे पुराने प्रश्न पत्रों की। किताब का पहला पार्ट खत्म हो गया। पुराने प्रश्न पत्रों में आप देखेंगे आपको प्रश्न मिलेगा जो कि पूछा गया है वर्ष 2019 में, उसके नीचे आपको उसका आंसर मिलेगा, उसके नीचे आपको उसकी व्याख्या मिलेगी। इस तरह से पूरी के पूरी किताब को डिजाइन <coughs> किया गया है। विभिन्न तरह के परीक्षाओं के ओल्ड क्वेश्चन पेपर भी इसमें डाले गए हैं। ये देखिएगा आप यहाँ पे पूरा का पूरा नीचे तक मैं स्क्रॉल करके आपको बता रहा हूँ। हिमाचल प्रदेश सेक्रेटरीट की क्लरिकल की परीक्षा हुई थी, उसका प्रश्न पत्र है। क्लर्क की परीक्षा में पूछे गया प्रश्न पत्र है। जीओआईटी की परीक्षा में पूछे गए प्रश्न पत्र भी आप लोग देख पा रहे होंगे। पटवारी की परीक्षा का लेटेस्ट वर्ष 2019 में पेपर हुआ था, सॉल्व करके डाल दिया गया है इस किताब में। आगे बात करें टीजीटी मेडिकल की परीक्षा में पूछे गए <coughs> प्रश्न। और आगे देखिए मुख्य परीक्षा के लिए एक आपके पास यहाँ पे इंफॉर्मेशन है, H S main examination G S one two three का। देखिए सोलह में जी एस वन में ये प्रश्न पूछे गए थे। आगे देखिए आप इसमें आपको यहाँ पे सत्रह के मिलेंगे, इसी तरह से आपको पूरा का पूरा यहाँ पे मिलेगा। तो जल्दी से आप इस किताब को ऑर्डर कीजिएगा। ये किताब आपको हिमाचल प्रदेश में सरकारी नौकरी दिलाने में काफ़ी सहायक सिद्ध हो सकती है। और देखिए महानता कभी ना गिरने में नहीं बल्कि हर बार गिरकर उठ जाने में है। तो इसी वाक्य के साथ मुझे आशा ही नहीं पूर्ण विश्वास है कि आप इस वीडियो का लिंक आगे भी भेजेंगे। और दूसरी हमारी एक बहुत ही बहुचर्चित किताब जिसमें तीन हज़ार प्लस हिमाचल प्रदेश के डे टू डे के current affair single liner notes की फॉर्म में गिरिराज सारांश, विभिन्न तरह के अंतर्राष्ट्रीय राष्ट्रीय मैगजीनों का सारांश के साथ ये पुस्तिका भी हमारी वेबसाइट Elite Study को डॉट इन पर उपलब्ध है। जरूर इसको भी ट्राई कीजिएगा, डेफिनेटली आप सफल होंगे, यही हमारी टीम की कामना है। Thank you very much, keep watching Elite Study YouTube channel.